बॉलिवर इंडस्ट्री की मशूर अक्टर और सिंगर अध्ययन सुमन को लेकर इस वक्त आई है बेहद ही जादा तकलीफ दे खबर खबर ये है कि उनके फेक डद की न्यूज बारल हो गए जी हाँ उनके सड़न डिमाईज की न्यूज बारल हुई लेकिन ये सच नहीं बलकि सिर्फ और सिर्फ अफवा हैं आखिर इतनी जादा शर्मनाक हरकत किसकी थी आखिर क्यों किसी मीडिया चैनल ने इस तरह की हरकत की पर सवाल उठा तो अपनी मा के पास सीधा अध्यायन पहुचे जैसे ही अध्यायन को ये पता चला कि इस तरह की फेक खबर बारल हुई है वो चिंता करते नजर आएं क्योंकि एक नैशनल टीवी पर अध्यायन सुमन शेकर सुमन के बेटे अध्यायन सुमन के सटन डिमाई की फेक खबर बारल की गई जिसके बाद अध्यायन की मा टीवी पर ये देखते हैं शौक्ड होई वो चाती थी अपने बेटे से बात करना लेकिन राजधानी दिली में अध्यायन सुमन एक मीटिंग की वजह से व्यस्त है जिसके कारण अध्यायन सुमन को वक्त नहीं मिर है उस वक्त अपनी मा से बात करने का जिसके बाद वो सीधा अपनी मा के पास लेकर आए अध्यायन ने इस पर क्लारिफिकेशन देते वे कहा कि आखिर ऐसा किसे नहीं क्यों लेखा है इस शेमफूल बहुत ही जादा नाराज नज़र आए नेटिजन भी श्रॉक्ड है अध बहुत ही जादा घबरा गई यह सुनकर कि उनका बेटा नहीं रहा लेकिन यह सिर्फ और सीफ जूटी खबर थी अध्यायन तो राजदानी दिली में मीटिंग के लिए पहुचा था अध्यायन ने भी कहा इस शेमफूल थिंग आई बहुत ही जादा घबरा गई यह सुनकर यह कहना है मीटिया वालों को अध्यायन सुमन की तरफ से कि यह बहुत गलत है इस तरह की खबरे पहलाने के लिए क्योंकि वो पनी जिंदगी के साथ खुश है आखिर मैं ऐसा क्यों करूंगा क्यों इस तरह की बाते लोग बिना किसे तहकीकात के लिगते हैं शेखर सुमन ने भी आगे का हां वाला आंटे कि लेगल आक्शन अगिंस थैम और सुविंग देम फोर अच अ रिप्रहेंसिबल आप अग्ड तो बीमोर रिप्रहेंसिबल अग्ड अग्ड पनाइस पीपल लाइप एंड दिस्त्रोय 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 नेग्ड झाली रिप्रहेंसिबल आक्शन ऱवीग के लिए लाइप इख़ बाने भीयूश्म